कहानी की शुरुआत में हम काजुआ नाम के एक लड़के को देखते हैं। 20 साल का काजुआ बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की पढ़ाई कर रहा था और उसे इस बात का बहुत घमंड था कि उसकी एक girlfriend है, बिल्कुल मेरे दोस्त की तरह। काजुआ हर रोज की तरह आज भी अच्छे से तैयार होकर जब अपने कॉलेज में जाता है तो उसकी girlfriend मामी उससे कहती है कि मुझे कोई दूसरा लड़का पसंद आ गया, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ breakup कर रही हूँ, जिससे काजुआ के पैरों के तले ज़मीन खिसक जाती है। घर जाकर वो खूब रोता है और सोचता है कि मैंने उसे किस तो किया, लेकिन ये वो तो किया ही नहीं। तभी उसके फ़ोन पर रेंटल girlfriend का ऐड आता है, जिसमें वो किराए पर girlfriend खरीद सकता था, जिसके बाद वो एक girlfriend बुक करके उससे मिलने के लिए चला जाता है, जो उसकी प्रीवियस girlfriend से भी ज़्यादा सुंदर थी। फिर वो उसे लेकर डेट पर जाता है, जहां सबसे पहले वो अपनी फ़ीस लेती है। फिर वो दोनों म्यूज़ियम घूमने के लिए जाते हैं और फिर हाथ पकड़कर साथ में घूमते भी हैं। इसके बाद वो उसे फिर मिलते हैं बोलकर वहां से चली जाती है। फिर रात को काजुआ फिर से उसी लड़की को ऑर्डर करता है, जहां वो उसके सर्विस और रिव्यू के बारे में भी पढ़ता है, जिसे पढ़कर वो उसे गालियां देने का सोचता है। मगर नेक्स्ट डे फिर से वो उसी से मिलने के लिए चला जाता है। इसका नाम चिजुरू होता है। वो मिलते ही सबसे पहले अपनी फ़ीस लेती है। इसके बाद काजुआ उससे पूछता है कि तुम पैसों के लिए ऐसे वैसे लोगों से मिलती हो तो क्या तुम्हें बुरा नहीं लगता? चिजुरू कहती है कि नहीं, ये काम मुझे बहुत पसंद है, तभी तो मैं तुम जैसे लोगों से मिल पाती हूँ। इसके बाद वो दोनों एक्वेरियम में घूमने के लिए जाते हैं, मगर चिजुरू उससे ऐसे बातें कर रही थी कि जैसे वो उसकी सच में girlfriend हो, इसीलिए वो उस पर चिल्लाने लगता है और उससे कहता है कि तुम किसी के फीलिंग को लेकर नाटक कैसे कर सकती हो। जिसके बाद चिजुरू उसे पब्लिक एरिया से बाहर लेकर जाती है और उस पर चिल्लाने लगती है। वो उससे कहती है, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? मैं तुम्हारी भाड़े की girlfriend हूँ, तुमने टर्म एंड कंडीशन अच्छे से नहीं पढ़ा क्या? कल तुमने जो मुझे एक स्टार की रेटिंग दी, इसके बाद शायद ही कोई रेंटल girlfriend दोबारा तुम्हारे पास आती। तभी काजुआ को उसके घर से फ़ोन आता है। वो जब फ़ोन उठाता है तो उसके डैड उसे बताते हैं कि उसकी ग्रैंडमा की तबीयत बहुत खराब है, जिसके बाद वो वहां से हॉस्पिटल के लिए भागता है। चिजुरू भी उसके पीछे जाती है क्योंकि उसके वर्किंग आवर्स खत्म नहीं हुए थे। हॉस्पिटल पहुंचकर वो लोग देखते हैं कि दादी बिल्कुल ठीक है। दरअसल पूरे परिवार को एक साथ देखने के लिए ग्रैंडमा ने नाटक किया था। फिर वो काजुआ से पूछती है कि ये लड़की क्या तुम्हारी girlfriend है, जिस पर काजुआ के मॉम डैड हंसने लगते हैं और कहते हैं कि girlfriend और वो भी इस तेल चट्टे की, हो ही नहीं सकता। लेकिन तभी वो उन सभी से कह देता है कि ये मेरी girlfriend है। इसके बाद चुजुरू उन सब के सामने आगे आकर बड़े प्यार से कहती है कि हाँ मैं काजुआ की girlfriend हूँ और फिर कहती है कि आप लोगों से मिलकर खुशी हुई। ये सुनते ही ग्रैंड माँ पागल हो जाती है। वो अपने बेटे से कहती है कि तू जाकर शादी की तैयारी कर और अपने बहू से कहती है, तू जाकर रिश्तेदारों को फोन कर दे। मगर काजुआ के डैड उन्हें समझाते हैं कि माँ शांत हो जाइए, इतनी जल्दी नहीं। फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद ग्रैंड माँ उन दोनों से पूछती है कि क्या तुम दोनों ने वो किया क्या? तभी चीजुरू कहती है कि हम आपकी मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं करेंगे। ग्रैंड माँ कहती है कि अरे मेरी तरफ से तो फुल छूट है, रात दिन तुम जब चाहो तब कर सकती हो। इसके बाद ग्रैंड माँ वहाँ से अपने दोस्तों को बताने के लिए चली जाती है। तभी चीजुरू कहती है कि मेरी ग्रैंड माँ भी इसी हॉस्पिटल में एडमिट है, कहीं उन्होंने उन्हें बता दिया तो उन्हें नहीं पता कि मैं भाड़े पर girlfriend बनती हूँ। जिसके बाद वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं, लेकिन वो लोग उन्हीं की तरफ बढ़ रहे थे, इसीलिए वो दोनों एक वार्ड में जाकर चादर ओढ़ कर छिप जाते हैं। काजुआ चिजुरू के बहुत करीब था। वो सोचता है कि ये तो मेरी girlfriend है, क्यों ना मैं इसे किस कर लूं। लेकिन चिजुरू उसे उठाकर फेंक देती है और उससे कहती है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं तुम्हारी रेंटल girlfriend हूँ और तुमने टर्म एंड कंडीशन नहीं पढ़ा था क्या? तभी वहाँ पर चिजुरू की ग्रैंडमा भी आ जाती है और फिर वहाँ पर काजुआ की ग्रैंडमा भी आ जाती है। अब दोनों की ग्रैंडमा सामने थी और उन दोनों को पता चल गया था कि वो दोनों girlfriend बॉयफ्रेंड है, इसीलिए बुढ़िया एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगती है। इसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। चीजुरू कहती है कि हम उनसे कह देंगे कि हम दोनों का breakup हो गया, जिस पर काजुआ कहता है ये मेरी दादी को तीसरी बार हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है, अगर उन्हें असलियत पता चल जाएगा तो पता नहीं क्या होगा। लगता है मेरी ग्रैंड माँ की मेरी शादी देखने की आखिरी इच्छा पूरी नहीं हो सकेगी। फिर वो उससे कहता है कि मैं अपने ग्रैंडमा की तरफ से तुमसे माफी मांगता हूँ, लेकिन एक दिन मैं उन्हें अपनी सच्ची girlfriend से जरूर मिलाऊंगा। जिसके बाद चिजुरू वहाँ से चली जाती है। फिर रात को चिजुरू अपना फोन चेक करती है तो आज काजुआ ने उसे पाँच स्टार दिए थे। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है, जहां हम देखते हैं कि काजुआ जब अपने कॉलेज जाता है तो वो देखता है कि चिजुरू भी उसी के कॉलेज की स्टूडेंट है। ये देखकर उसके तो होश उड़ जाते हैं, मगर चिजुरू वहां से भाग जाती है। फिर जब काजुआ अपने क्लास की तरफ जा रहा था तो चिजुरू उसे अपने साथ खींच कर ऑडिटोरियम में ले जाती है और उससे कहती है कि वो इसके बारे में किसी को ना बताए। काजुआ कहता है कि ठीक है, मैं किसी से नहीं कहूँगा। फिर जब काजुआ अपने अपार्टमेंट में जाता है तो वो देखता है कि चीजुरू उसके बगल के अपार्टमेंट में ही रहती है। मतलब चीजुरू उसकी पड़ोसी थी, लेकिन उसने पहले कभी उसे देखा नहीं था। चीजुरू उसे देखकर अपने घर के अंदर चली जाती है और दरवाज़ा बंद कर देती है। फिर वो उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि मैं बगल वाले अपार्टमेंट में रहता हूँ। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ काजुआ को उसकी दादी का मैसेज आता है कि वो प्रिंसेस चिजुरू से मिलने आ रही है, जिसके बाद वो डिलीवरी पर्सन बनकर उसके घर जाता है। वो दरवाज़ा खोलती है तो वो उससे कहता है कि आज मेरी ग्रैंडमा तुमसे मिलने आ रही है, प्लीज़ मेरी girlfriend बनने का नाटक कर लो, मैं इसके लिए तुम्हें पैसे भी दूँगा। मगर चिजुरू से लात मारकर वहाँ से भगा देती है। थोड़ी देर में ग्रैंडमा वहाँ आ जाती है और काजुआ से पूछती है कि बहू कहाँ है, तो वो कहता है कि वो पार्ट टाइम जॉब करने के लिए गई है, जिस पर वो कहती है कि ठीक है फिर मैं रात तक उसका वेट करूँगी। मगर जब रात हो जाती है और चिजुरू घर नहीं आती तो ग्रैंडमा कहती है तुमने उसके साथ breakup कर लिया क्या? वहीं चिजुरू बाहर से उन दोनों की बातें सुन रही थी। मामला बहुत इमोशनल हो जाता है। काजुआ अपनी ग्रैंडमा से माफ़ी मांगकर उन्हें सच बताने का सोचता है, लेकिन तभी वहाँ पर चिजुरू आ जाती है और ग्रैंडमा को वहाँ देखकर सरप्राइज़ होने का नाटक करती है। ग्रैंडमा उसे वहाँ देखकर बहुत खुश होती है। फिर वो उससे मिलकर चली जाती है। उनके वहाँ से जाने के बाद काजुआ चिजुरू को उसकी फ़ीस देता है, मगर वो उससे कहती है कि मैंने ये पैसे के लिए नहीं किया, जिस पर वो कहता है कि ये पैसे आज के लिए नहीं है, मैं चाहता हूँ कि तुम एवरी वेडनेसडे तुम मेरी girlfriend बनकर मेरी दादी से मिलने के लिए चलो। चिजुरू मान जाती है, मगर वो एक शर्त रखती है कि वो उसे बस वेडनेसडे को ही मिलेगी और अगर वो उसे स्कूल में या फिर घर में कहीं दिखेगा तो वो उसे इग्नोर करेगा। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां काजुआ अपनी पुरानी girlfriend मामी से टकरा जाता है। मामी उसे हाय करती है और फिर बाय करके चली जाती है, जिसके बाद काजुआ के फ्रेंड उसके पास आकर मामी को लेकर उसे चिढ़ाने लगते हैं। फिर वेंसडे को जब काजुआ चिजुरू को लेकर ग्रैंडमा से मिलने के लिए जा रहा था तो तभी उसके फ्रेंड उसे देख लेते हैं और वो उसे साइड में ले जाकर पूछते हैं कि तुम इस लड़की के साथ हाथ पकड़कर क्यों चल रहे हो, कहीं तुमने उसके ऊपर कोई काला जादू तो नहीं कर दिया। काजुआ गुस्से में उसे कह देता है कि ये मेरी girlfriend है, जिसके बाद चिजुरू भी उन दोनों के सामने काजुआ की girlfriend होने का प्रिटेंड करती है। इसके बाद वो दोनों ज़बरदस्ती उन दोनों को अपने साथ पार्टी करने के लिए ले जाते हैं।
मगर लिफ्ट में काजुआ को अकेला देखकर चिजुरू उस पर गुस्सा करने लगती है और कहती है कि उन्हें ये बताने की क्या ज़रूरत थी कि मैं तुम्हारी girlfriend हूँ। वो कहता है कि कीबे मेरा बचपन का दोस्त है और वो मेरी ग्रैंडमा को भी जानता है, इसीलिए उसका सच जानना ठीक नहीं होगा। मगर जब वो लोग डेस्टिनेशन पर पहुँचते हैं तो वहाँ पर उनके कॉलेज से बहुत सारे लोग पहले से आए हुए थे, जिन्हें कीबे चिल्ला चिल्ला कर बताने लगता है कि ये है चिजुरू, मेरे दोस्त काजुआ की girlfriend. लेकिन यहाँ पर काजुआ की पुरानी girlfriend मामी भी आई होती है। मामी चिजुरू को देखकर कहती है कि ये तो बहुत क्यूट है, मुझे तो इससे बहुत जलन हो रही है। इसके बाद वो चिजुरू को बताने लगती है कि जब वो काजुआ को डेट कर रही थी तब उसने उसके साथ क्या क्या करने की कोशिश की, जिस पर चिजुरू कहती है अब ये सब बोलना बंद करो, क्या तुम्हारे पास इतना भी कॉमन सेंस नहीं है कि अगर तुम किसी को डेट करो तो उसकी पर्सनल बातें किसी को ना बताओ। मगर मामी नहीं सुनती, वो कंटिन्यू बोलती रहती है। चिजुरू काजुआ से उसे जवाब देने को कहता है, मगर काजुआ उससे कुछ नहीं कहता तो चिजुरू गुस्से में वहाँ से चली जाती है। इसके बाद काजुआ जब घर जाने लगता है तो उसने बहुत ड्रिंक किया हुआ था, तभी मामी उसके पास आती है और उसे सहारा देते हुए अपने साथ लेकर जाती है। फिर वो उससे पूछती है कि मेरे घर पर कोई नहीं है, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? काजुआ कहता है लेकिन तुमने तो कहा था कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। मामी कहती है नहीं, मैंने झूठ कहा था ताकि मैं तुम्हें और अच्छे से जान सकूं। ये सुनते ही काजुआ के मन में लड्डू फूटने लगते हैं। फिर मामी उससे कहती है लेकिन तुमने तो नई girlfriend बना ली और वो तुम्हें भले ही मुझसे सुंदर लगती हो, लेकिन वो अंदर से कैसी है ये तुम नहीं जानते। तभी काजुआ कहता है कि तुम उसके बारे में नहीं जानती, मैं तुम्हें अभी भी पसंद करता हूँ, लेकिन मैं चिजुरू के बारे में कुछ भी गलत नहीं सुन सकता। इसके बाद वो वहाँ से अपने घर भाग जाता है। तभी उसे वहाँ पर चिजुरू मिल जाती है। वो उसे सॉरी कहता है क्योंकि रेस्टोरेंट में जब मामी उसके बारे में उल्टी सीधी बातें कर रही थी तो वो चुपचाप सुन रहा था। चिजुरू कहती है कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारी रेंटल girlfriend थी, तुम किसी के साथ कुछ भी करो इससे मुझे क्या। तभी वो रोने लगता है क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। पहले तो वो मामी से प्यार करता था और आज उसने उसे अपने घर पर भी आने को कहा था, लेकिन जब मामी ने चिजुरू के बारे में उल्टी सीधी बातें कही तो वो उसे वहीं छोड़कर भाग आया था। चिजुरू कहती है कि तुम उसे डेट कर सकते हो और मैं तो तुम्हारी रेंटल girlfriend हूँ ही। तभी काजुआ को उल्टी आने लगती है, जिसे कर चिजुरू अपने घर भाग जाती है। अब हम काजुआ को अपने दोस्तों के साथ बीच पर खेलते हुए देखते हैं, क्योंकि उसके कॉलेज की छुट्टी थी। मामी भी उन लोगों के साथ आई थी। मामी किसी को मैसेज करती है कि मुझसे breakup के बाद उसने नई girlfriend बना ली, लेकिन मुझे लगता है कि उन दोनों का breakup हो जाएगा। वहीं काजुआ अपने मोबाइल में सर्च कर रहा था कि पुरानी girlfriend को वापस कैसे पटाए। तभी वहाँ पर मामी आ जाती है और उससे कहती है कि तुम्हारी girlfriend सही कहती है, मैं एक बुरी लड़की हूँ, मैंने तुम्हें एक महीना ही डेट करके छोड़ दिया। काजुआ सोचता है कि मामी कितनी अच्छी है, उसे अभी भी उसकी परवाह है। मामी कहती है कि हम दोनों ने एक साथ डिज्नीलैंड जाने का सोचा था और तो और हमने अपने बच्चे के नाम भी सोच लिए थे, लेकिन तुमने तो अब दूसरी girlfriend बना ली, इसीलिए अब हमारे बच्चे नहीं हो सकते। जिसके बाद काजुआ सोचता है कि वो उसे बता देगा कि चिजुरू उसकी रेंटल girlfriend है, लेकिन तभी चिजुरू वहाँ पर अपने कुछ दोस्तों के साथ आ जाती है, मगर यहाँ पर वो लोगों के सामने ऐसे रिएक्ट करती है कि जैसे वो उन लोगों को जानती ही नहीं हो। वो चिजुरू नहीं बल्कि कोई और है। काजुआ बाथरूम में जाकर सोचने लगता है कि अब वो क्या करे, क्योंकि मामी को लग रहा था कि काजुआ अब चिजुरू को पसंद करने लगा है, लेकिन वो सच भी नहीं बता सकता था, क्योंकि अगर उसके दोस्तों को पता चल जाता तो वो उसका खूब मजाक उड़ाते और साथ में चिजुरू की भी बदनामी होती। तभी वहाँ पर चिजुरू भी आ जाती है। वो उसे अंदर लेकर जाती है और उससे पूछती है कि तुम हर जगह क्यों टपक जाते हो, मैं जितना तुमसे दूर रहने की कोशिश करती हूँ तुम मेरे उतने पास क्यों आते हो। काजुआ कहता है कि मामी के साथ मेरा अच्छा चल रहा है, लेकिन मैं उसे नहीं बता सकता कि तुम मेरी रेंटल girlfriend हो, इसलिए क्यों ना तुम सच में मेरी girlfriend बनकर मुझसे breakup कर लो। जिस पर चिजुरू से गालियां देकर वहां से जाने लगती है। तभी वहां पर मामी आ जाती है। काजुआ बाहर आता है तो वो उससे पूछती है कि अंदर कौन है। वो कहता है कोई नहीं। मामी अंदर जाकर उसे देखने का सोचती है, लेकिन तभी चिजुरू अंदर से काजुआ की girlfriend बनकर निकलती है। चिजुरू को बिना चश्मे और कैप के देखकर सभी लोग उसे पहचान लेते हैं। इसके बाद उसके दोनों दोस्त उसे साइड में ले जाकर पूछते हैं कि तुम उसके साथ बाथरूम में क्या कर रहे थे। इधर मामी भी चिजुरू से अपने पार्टी वाले दिन के बिहेवियर के लिए माफी मांगती है। थोड़ी देर के बाद काजुआ समुंदर में नहाते हुए चिजुरू को देख रहा था। तभी मामी उससे कहती है कि मेरा ब्रेसलेट कहीं खो गया, क्या तुम उसे ढूंढने में मेरी मदद करोगे? वो दोनों पानी में जाकर ब्रेसलेट ढूंढ रहे थे। तभी मामी गिरने लगती है तो काजुआ उसे पकड़ लेता है।
जिसके बाद वो उसे किस करने लगती है और फिर वो उसे गले लगाकर कहती है कि माफ करना, मैं अपने जज्बातों पर काबू नहीं रख पाई। इसके बाद वो कहती है कि जो हुआ भूल जाओ और किसी से कुछ मत कहना। लेकिन काजुआ भूलने वाला कहाँ था, उसके नाक से खुशी के खून बहने लगते हैं। इसके बाद जब वो अपने दोस्तों के साथ बैठकर गेम खेल रहा था, तभी काजुआ को उसकी ग्रैंडमा का कॉल आता है। वो कहती है कि मैं कल हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाली हूँ, अब मैं जब चाहूँ तब अपनी बहू को देख सकती हूँ। वापस आने के बाद काजुआ और चिजुरू गेम हार जाते हैं, इसीलिए उसे एक डेयर करना होगा जिसमें उन दोनों को एक स्टिक कैंडी एक साथ खानी होगी और वो दोनों ऐसा करने भी लगते हैं। But at the end Kazuya वो गेम एंड कर देता है और सभी से कहता है कि हम दोनों breakup करने का सोच रहे हैं, इसीलिए हम किसिंग गेम नहीं खेल सकते। लेकिन ये सुनने के बाद काजुआ का दोस्त कीबे उसे मारने लगता है। वो पागलों की तरह उस पर चिल्लाने लगता है कि तुम इतनी खूबसूरत लड़की को धोखा कैसे दे सकते हो। बेवजह लड़ाई बहुत बढ़ जाती है। तभी हमें पता चलता है कि कीबे काजुआ से बहुत जलता था क्योंकि उसकी दो दो girlfriend थी। फिर जब काजुआ वहाँ से जाने लगता है तो चिजुरू उससे कहती है कि तुमने सबके सामने ये कहकर बहुत अच्छा किया कि हमारा breakup हो रहा है। वो ये भी बताती है कि मेरी ग्रैंडमा भी अगले वीक में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो रही है। थोड़ी देर के बाद कीबे चिजुरू को अपने साथ लेकर जाता है और उसे बताता है कि मैं काजुआ के बचपन का दोस्त हूँ, उसका बहुत बार दिल टूटा है। जहाँ तक मैं जानता हूँ कि वो किसी लड़की का दिल नहीं तोड़ सकता, इसीलिए तुम दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ है उसे सॉल्व करो। मेरा दोस्त एक बहुत ही अच्छा लड़का है। तभी हम देखते हैं कि काजुआ पीछे से छुपकर उनकी बातें सुन रहा था। उसकी बातों को सुनकर चिजुरू इमोशनल हो जाती है। तभी कीबे उसे दो टिकट देता है और कहता है कि तुम दोनों को अकेले कुछ टाइम साथ बिताना चाहिए। ये सब देखकर काजुआ इतना इमोशनल हो जाता है कि वो दहाड़े मार मार कर रोने लगता है,
ए, ए बाबा ए बाबा रे बाबा रे बाबा अरे देवा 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 तो, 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 मैं तो तेरे को हरामी समझता था तू तो राम निकला रे देव माणूस निकला रे।
जिससे कि वो दोनों उसे देख लेते हैं। इसके बाद वो रो रो कर कीबे से माफी मांगता है। फिर जब कीबे वहां से चला जाता है तो चिजुरू काजुआ के पास आती है और उसे वो टिकट देकर कहती है कि कीबे के कहने पर एक आखिरी बार मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। इसके बाद वो दोनों शिप पर घूमने के लिए जाते हैं, जहां काजुआ चिजुरू से कहता है कि हम दोनों के झूठे रिलेशनशिप के वजह से बहुत से लोगों के दिल को ठेस पहुंची है, इसीलिए आज के बाद मैं कभी भी तुम्हें rent नहीं करूंगा और तुमसे दूर रहूंगा। तभी काजुआ को मामी का कॉल आता है, जो उससे कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। इसी बीच चिजुरु चक्कर खाकर समुद्र में गिर जाती है, जिसके बाद काजुआ भी उसके पीछे समुद्र में कूद जाता है। अब हम देखते हैं कि चिजुरु एक आइलैंड पर बेहोश पड़ी है। उसे जब होश आता है तो काजुआ भी उसके सामने ही बेहोश पड़ा हुआ था। तभी उसे याद आता है कि जब वो बेहोश होकर गिरी थी तो काजुआ उसे बचाने के लिए नदी में कूद गया था। वो काजुआ को उठाने की कोशिश करती है, वो नहीं उठता तो वो उसे सीपीआर देती है, जिससे कि तुरंत उसे होश आ जाता है। तभी कोस्ट गार्ड उन्हें ढूंढते हुए वहां पहुंच जाते हैं। इसके बाद चिजुरु को चेकअप के लिए हॉस्पिटल ले जाया जाता है और काजुआ सीपीआर किसके बारे में सोचता रहता है। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां लाल बालों वाला काजुआ जब कॉलेज जा रहा था तभी वो एक लड़की से टकरा कर गिर जाता है, जिस पर वो लड़की उसे ठरकी कहकर वहां से चली जाती है। आज वेंसडे था, इसीलिए चिजुरु उसकी girlfriend बनकर उसकी दादी से मिलने के लिए जाती है। आज ग्रैंडमा का हॉस्पिटल में आखिरी दिन था। ग्रैंडमा चिजुरु को बताती है कि आज मेरे हस्बैंड की डेथ एनिवर्सरी है, इसलिए माफ करना आज मैं थोड़ा अच्छा फील नहीं कर रही। जिस पर चिजुरु कहती है कि अगर मैं कहूँ कि मैंने आपसे झूठ बोला है तो फिर आप मेरे साथ क्या करोगी? वो कहती है कि दुनिया में हर इंसान झूठ बोलता है, अगर तुम एलियन भी हो तो मैं तुम्हें पसंद करूंगी। इसके बाद हम देखते हैं कि काजुआ चिजुरु के साथ बैठा हुआ है। तभी चिजुरु देखती है कि काजुआ का फोन टूट गया है। वो पूछती है कि तुम्हारा फोन कैसे टूटा, तो वो बता देता है कि ये जब मैं तुम्हें बचाने के लिए समुद्र में कूद रहा था तब ये शिप पर गिरकर टूट गया था। इसके बाद काजुआ सोचता है कि चिजुरु कितनी मैच्योर है, वो अपने इस पतले दुबले तिनके के शरीर के साथ इतना काम कैसे करती है। फिर वो उससे कहता है कि जब मैं तुम्हारे साथ होता हूँ तो पूरा बदल जाता हूँ। इवन उस दिन शिप पर तुम्हें गिरता देख पता नहीं मुझे क्या हुआ कि मैं किसी की परवाह किए बिना कूद गया। फिर वो कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं कल सबको बता दूंगा कि हमारा breakup हो गया है, लेकिन अगर तुम कहोगी तो मैं तुम्हें फिर से भाड़े पर खरीदना चाहूंगा। चिजुरु कहती है ठीक है, फिर तुम मुझे थोड़े और दिनों के लिए rent कर सकते हो। वहीं दूसरी तरफ मामी अपने घर में बैठकर काजुआ के बारे में ही सोच रही थी। वो उससे प्यार करने लगी थी।
और उसे लेकर परेशान थी। इधर काजुआ का दूसरा दोस्त कुरीबासी उसे और चिजुरु को साथ देखकर उसके पास आता है और उससे पूछता है कि तुम दोनों का फिर से पैचअप हो गया क्या? वो कहता है कि हाँ, हम दोनों ने कुछ और टाइम एक दूसरे के साथ रहने का फैसला किया है। फिर वो उसे बताता है कि मेरी भी girlfriend बन गई है, इसीलिए सैटरडे को तुम दोनों भी मेरे साथ डेट पर चलना। अब हमें सैटरडे का सीन दिखाया जाता है जहां कुरीबासी अपनी girlfriend को उन दोनों से मिलवाता है। तभी काजुआ देखता है कि वो तो बहुत ही सुंदर है और वो वही लड़की है जिससे वो टकराया था। इसका नाम रूका होता है। इसके बाद वो लोग एक एडवेंचरस पार्क में जाते हैं जहां वो क्लाइंबिंग प्रैक्टिस करते हैं। कुरीबासी बहुत स्ट्रॉन्ग था, इसीलिए वो फटाफट ऊपर चढ़ जाता है, लेकिन रूका काजुआ नहीं चढ़ पाते। इसके बाद काजुआ कुरीबासी से कहता है कि तुम कैसी लड़की को डेट कर रहे हो, ये तो बहुत कमजोर है, ये तुम्हारे टाइप की बिल्कुल नहीं है। जिस पर वो कहता है कि इससे क्या फर्क पड़ता है, कौन सा मुझे उसे पहाड़ चढ़ाने हैं। तभी हम देखते हैं कि रूका चिजुरु से पूछती है कि क्या तुम रेंटल girlfriend हो, जिसे सुनकर उसके फ्यूज उड़ जाते हैं। मगर वो कहती है कि रेंटल girlfriend वो क्या होता है। रूका वहां से चली जाती है तो वो जाकर काजुआ से पूछती है कि रूका को कैसे पता चला कि मैं रेंटल girlfriend हूँ। काजुआ भी ये सुनकर हैरान होता है। चिजुरु कहती है मैंने मना कर दिया कि उसे शक हो गया है। जिसके बाद वो दोनों उसके पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि मुझे लगता है तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है, मैं और काजुआ सच में एक दूसरे से प्यार करते हैं। जिस पर रूका कहती है कि प्यार करती हो तो फिर मुझे किस करके दिखाओ। काजुआ मन ही मन सोचता है अरे ये चुड़ैल तो आग में घी दे रही है, लेकिन चिजुरु उसे यकीन दिलाने के लिए किस कर लेती है, मगर वो फोन से अपना चेहरा कवर करके बीच में उंगली ले आती है। जिस पर रूका कहती है कि किस ऐसे नहीं होता, मुझे लगता है तुम दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते। तभी वहाँ पर कुरीबाशी आ जाता है और फिर चिजुरु वहाँ से चली जाती है। कुरीबाशी के पास इतनी प्यारी girlfriend देखकर काजुआ को उससे जलन हो रही थी। वैसे उसके पास तो दो लड़कियां थी, लेकिन वो ना तो घर का था और ना ही घाट का। फिर रूका और कुराबाशी भी अपने अपने घर चले जाते हैं। काजुआ भी अपने घर जाने के लिए निकलता है तो उसे मेट्रो स्टेशन में रूका मिल जाती है।
उसे लगता है कि काजुआ उसे स्टॉक कर रहा है, इसीलिए वो उससे कहती है कि तुम फेक बॉयफ्रेंड के साथ स्टॉकर भी हो क्या? फिर वो उससे कहती है कि मेरा पीछा करना बंद करो, नहीं तो मैं पुलिस बुला दूँगी। मगर वो उसके पीछे जाता है और उससे पूछता है कि कहीं कुराबासी को मेरे बारे में बता तो नहीं दोगी? वो कहती है कि नहीं, मैं नहीं बताऊँगी। मगर काजुआ उससे सवाल पर सवाल करने लगता है और उससे पूछता है कि तुम्हें ये सब कैसे पता चला? तो वो कहती है कि तुम दोनों बहुत ही अच्छे कपल हो, मुझे पता चला कि तुम उसे बचाने के लिए समुद्र में कूद गए थे, इसीलिए मुझे उससे जलन होने लगी। और जब मैंने पता किया तो पता चला कि चिजुरू तुम्हारी रेंटल girlfriend है। इसके बाद वो दोनों मेट्रो से बाहर जाते हैं, जहां काजुआ उसे बताता है कि कैसे चिजुरू को उसकी ग्रैंडमा ने अपनी बहू मान लिया। फिर वो रूका से कहता है कि तुम एक बार मेरे फोन में बोल दो कि तुम किसी से नहीं कहोगी, लेकिन वो नहीं कहती और वहां से जाने लगती है। लेकिन भागते हुए रूका गिर जाती है, मगर अपना हीरो जान पर खेलकर उसके सर पर चोट लगने से बचा लेता है। वो उसके ऊपर गिर गया था। रूका पूछती है कि ये तुम क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि मेरे दोस्त ने तुम्हें अपनी girlfriend बनाने के लिए बहुत मेहनत की है, मैं तुम्हें चोट लगने कैसे देता। इसके बाद वो उससे कहता है कि मैं नहीं चाहता मेरे वजह से चिजुरू को बदनाम होना पड़े, इसीलिए मैं तुम्हारे आगे भीख मांगता हूँ कि तुम कसम खाओ कि तुम उसके बारे में किसी से नहीं कहोगी। जिसके बाद रूका कहती है कि मैं भी रेंटल girlfriend हूँ। ये सुनकर काजुआ के दिमाग हिल जाते हैं और वो वहाँ से भाग जाता है। अब हम देखते हैं कि काजुआ जब रूका से मिलकर अपने घर जाता है तो घर के बाहर उसे चिजुरू मिल जाती है। वो उसे भी बता देता है कि कुराबेसी की girlfriend रूका भी एक रेंटल girlfriend है। इसके बाद वो दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और रूका किस कंपनी के लिए रेंटल girlfriend का काम कर रही थी इसके बारे में पता करने की कोशिश करते हैं, जहां उन्हें पता लगता है कि रूका किसी दूसरे कंपनी में है जो टोकियो से ऑपरेट होती है। तभी एकदम से चिजुरू वहां से उठकर जाने लगती है और काजुआ से कहती है कि मेरा टाइम खत्म हो गया। अब हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां सभी लड़के की नजर एक लड़की पर थी। काजुआ जब देखता है तो वो लड़की रूका थी। काजुआ उसे देखकर छुपने लगता है, लेकिन वो उसी के पास आ रही थी। काजुआ उससे पूछता है कि तुम मेरे कॉलेज में क्या कर रही हो? तो वो कहती है कि मैं यहाँ तुमसे ही मिलने के लिए आई हूँ। तभी वहाँ कुराबेसी भी आने लगता है, इसीलिए काजुआ उसे अपने साथ लेकर क्लासरूम में चला जाता है और उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्यों आई हो? तो वो कहती है, मुझे हक करो। लेकिन कुराबेसी उसे ढूंढते हुए वहाँ भी आने लगता है, इसीलिए वो दोनों जाकर डेस्क के नीचे छुप जाते हैं, जहाँ रुका उसे खुद को हक करवाती है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि काजुआ को हक करने से रुका को 90 पॉइंट मिले हैं, जिसके बाद काजुआ उससे कहता है कि अगर वो हमें देख लेता तो फिर क्या होता। फिर जैसे ही वो दोनों अलग होते हैं, वहाँ पर कुराबेसी आ जाता है। उसे देखकर रुका काजुआ के सामने उससे कह देती है कि मिस्टर कुराबेसी, आपका मुझे रेंट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जिसके बाद कुराबेसी वहाँ से रोते हुए भाग जाता है। अब हम अपनी मामी को देखते हैं। वहीं मामी कॉलेज में बैठकर अपने फोन में काजुआ की फोटो देख रही थी। तभी वो काजुआ को कुराबेसी के पीछे भागते हुए देखती है, जिसके बाद काजुआ घर जाकर चिजुरू को दरवाजे पर खड़े होकर सारी बात बताता है कि रुका ने कुराबेसी के सामने बता दिया कि वो एक रेंटल girlfriend है। काजुआ कहता है कि कुराबेसी तो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहा, अब तो मुझे भी इस बात का डर लगने लगा है, काश मैंने तुम्हें रेंट नहीं किया होता। जिस पर चिजुरू कहती है कि ऐसा मत बोलो, फिर मेरा क्या होता। शायद चिजुरू भी काजुआ को प्यार करने लगी थी। तभी वहाँ पर रुका आ जाती है। इसी बीच हमें रुका के पास के बारे में बताया जाता है। दरअसल प्यारी रुका एक डिजीज के साथ पैदा हुई थी, जहाँ एक नॉर्मल इंसान का हार्ट एक मिनट में 70 से 80 बार धड़कता है, वहीं उसका हार्ट एक मिनट में मात्र 60 बार ही धड़कता था। इसीलिए उसने सोचा कि अगर वो रेंटल girlfriend का काम शुरू करेगी तो उसका दिल जोरों से धड़कने लगेगा, लेकिन फिर भी ऐसा कभी नहीं हुआ। लेकिन उस दिन जब काजुआ ने उसकी जान बचाई थी, तब उसका दिल 80 के स्पीड तक पहुंच गया था। प्रेजेंट टाइम में रुका काजुआ को प्रपोज कर देती है और उससे कहती है कि तुम्हारी वजह से मेरा दिल जोरों से धड़कता है, मुझे तुमसे सच्चा प्यार हो गया है, क्योंकि तुम ही मेरा सच्चा प्यार हो। तभी चिजुरू वहां आ जाती है और उससे कहती है कि तुम काजुआ को इस तरह से परेशान नहीं कर सकती। रूका कहती है कि मैं उसे परेशान नहीं कर रही, वो भी मुझे पसंद करता है, उसने मुझे हक किया था। ये सुनकर चिजुरू काजुआ पर गुस्सा करने लगती है और उससे कहती है कि तुम कितने घटिया इंसान हो जो तुमने अपनी दोस्त की girlfriend के साथ ये सब किया। रूका चिजुरू से पूछती है कि तुम भाड़े की हो ना, तुमने तो अभी तक इसके साथ कुछ किया भी नहीं होगा। तभी काजुआ चिजुरू को वहां से अपने साथ लेकर चला जाता है, जिसके बाद रूका चिजुरू पर चिल्लाने लगती है कि तुम अपने क्लाइंट के अपार्टमेंट में कैसे घुस सकती हो, जरूर तुम यहाँ पहले भी आ चुकी हो और तुमने काजुआ के साथ कुछ किया भी होगा। चिजुरू कहती है कि नहीं, मैंने कुछ नहीं किया। फिर वो उससे कहती है कि वो इस तरह से काजुआ को परेशान करना बंद करे, जिस पर वो रोने लगती है और कहती है कि मैंने अपने सच्चे प्यार को ढूंढने के लिए कितनी मुश्किलों का सामना किया है ये तुम्हें नहीं पता। मगर काजुआ उसके सामने झुककर कहता है कि मैं तुम्हारे फीलिंग की कदर करता हूँ, लेकिन अगर मैं तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में आ गया तो फिर मैं अपने दोस्त से कभी नजरें नहीं मिला पाऊंगा। उसकी बातें सुनकर रूका कहती है कि प्लीज मुझसे इतनी नफरत मत करो, अगर तुम मुझे डेट करोगे तो मैं किसी से नहीं कहूंगी। मैं एकदम से तुम्हें ये सब करने के लिए नहीं कह रही हूँ, तुम टेम्पोरली ही मुझे अपनी girlfriend बना दो। तभी चिजुरू काजुआ को अपने साथ ले जाती है और कहती है कि तुम उसे डेट करो, नहीं तो वो सबको बता देगी कि मैं किराए की girlfriend हूँ और मुझे लगता है कि वो तुम्हें पसंद भी करती है, ट्राई करके तो देखो। जिसके बाद वो रूका के पास जाता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हें अपनी टेम्पोररी girlfriend बनाने के लिए तैयार हूँ। दोस्तों इस कहानी में आगे जो होने वाला है वो और भी इंटरेस्टिंग होगा। आगे की कहानी में हम इस अनार के लिए और भी बीमार को देखेंगे, लेकिन ये अनार किसके नसीब में होगा ये जानने के लिए आप वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके इसके दूसरे पार्ट को जरूर से देख ले। सो वेल गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.